आने जाने के मार्ग बहुत असहज होने के बावजूद भी आज के प्रयासों में अंगद फाउंडेशन पड़ाव पहुंचा और लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग के साथ सभी को भोजन दिया। सभी रहवासियों ने प्रसन्नता के साथ भोजन ग्रहण किया। कुछ लोग पन्नी लगाकर रह रहे हैं तो कुछ लोग पेड़ के नीचे ही रहने को मजबूर हैं, लेकिन अंगद फाउंडेशन ने जो जहां है लोगों को वहीं भोजन पहुंचाया। इसके बाद सूचना मिली कि चूल्हा गोलाई पर बंदर और मूक प्राणी भी भूखे हैं तो उनकी भी व्यवस्था की गई और वहीं के एक स्थानीय व्यक्ति को इसकी आगे की भी जिम्मेदारी दी गई। इसी क्रम में शारदा चौक पर विस्थापित अन्ना मोहल्ला में भोजन और राशन पहुंचाया गया। समाजसेवी जीतू कटारे अपनी स्वयं की कार में ही दो कुंटल कच्चा राशन लेकर चलते हैं, जिसमें आटा, चावल, शक्कर, चाय पत्ती, बिस्किट और टोस्ट रहता है और बच्चों के लिए भी लगातार सामग्री उपलब्ध कराते आ रहे हैं। एक मुलाकात में श्री कटारे बताते हैं कि अब समस्या और भी गंभीर होती जा रही है। अब फोन के माध्यम से भी सूचनाएं आ रही हैं, क्योंकि अब मध्यम वर्गीय परिवारों की भी स्थिति डगमगाने लगी है। जेडीए के द्वारा जो मकान बनाए गए हैं, जिसको लाल बिल्डिंग कहा जाता है, जो गंगानगर में स्थित है, वहां के लगभग 24 परिवारों की भी स्थिति काम धंधा बंद हो जाने के कारण अब डगमगाने लगी है। लेकिन वहीं अंगद फाउंडेशन और समाज सेवी जीतू कटारे का लक्ष्य है कि कोई परिवार निराश न हो पाए। इस समाज सेवा में किशोर ठाकुर, सौरभ दुबे, छोटू जैन, पुरुषोत्तम गोस्वामी, योगी जैन, अनिल बड़कुल आदि समाज सेवियों से सहयोग मिल रहा है।